जय हिंद दोस्तों, मैं मनीष कुमार स्वागत करता हूं आपका हमारे इस नए वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं IBPS के न्यू रिक्रूटमेंट प्रोबेशनरी ऑफिसर्स यानी कि पीओ ऑब्लिक मैनेजमेंट ट्रेनी 2024 के online form fill up process के बारे में। दोस्तों फॉर्म को कैसे फिल करेंगे, आपको स्टेप बाय स्टेप एक लाइव फॉर्म फिल करके दिखाएंगे ताकि आपसे फॉर्म भरने में कोई भी गलती न होने पाए। उसके बाद दोस्तों कुछ जरूरी बिंदु पर ध्यान देंगे, उसके बाद आपको हम फॉर्म फिल करके दिखाएंगे। अब दोस्तों महत्वपूर्ण तिथियों की बात की जाए तो यहाँ देखेंगे आप आवेदन की जो शुरुआत है एक अगस्त से स्टार्ट हो गया है, एक अगस्त 2024 से। इसकी अंतिम तिथि है 21 अगस्त 2024 को इसकी अंतिम तिथि है। जो परीक्षा की तिथि है अक्टूबर 2024 में इसका एग्ज़ाम हो जाएगा। अब दोस्तों वही फ़ीस की बात की जाए तो आठ सौ पचास रुपये जनरल ओबीसी का है और एस सी एस टी का एक सौ पचहत्तर रुपये का फ़ीस होगा। और दोस्तों आयु की बात की जाए तो 20 से लेकर 30 वर्ष के बीच में आपकी आयु होनी चाहिए, लेकिन जो नियमानुसार अतिरिक्त आयु में छूट मिलता है S C S T O B C को, वो भी इसमें मिलेगा। अब यहाँ देखेंगे टोटल जो सब पद है यहाँ पे चौवालीस सौ पचपन पद यहाँ पे निकाला गया है। यहाँ पद का नाम दिया गया है probationary officers PO management trainee. यहाँ पे देखेंगे पदों की संख्या देखने को मिल जाएगा आपको। उसके बाद इसके जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, आपका ग्रेजुएशन पास होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम से, चाहे आप बीए की हो, बीएससी की हो, बीकॉम की हो, बीटेक की हो, आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। ठीक है, तो आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। और भी दोस्तों नीचे बढ़ेंगे तो यहाँ पर देखेंगे जो इसमें पार्टिसिपेट बैंक है, किन किन बैंकों में आपका ज्वाइनिंग हो सकता है, ये सब बैंक का नाम दिया गया है, उसमें कितने कितने पद निकाले गए हैं किस बैंक में, यहाँ से आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको बैंक का नाम देखने को मिल जाएगा, कौन कौन से पार्टिसिपेट बैंक हैं और कितने कितने पद किस बैंक में निकाला गया है। और भी दोस्तों महत्वपूर्ण जानकारी इसके विषय में आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा, उसको एक बार अच्छे से ध्यानपूर्वक पढ़ लीजिएगा नोटिफिकेशन को। ठीक है, उसके बाद ही फॉर्म को फिल करिएगा। अगर मैं नोटिफिकेशन भी पढ़ के बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो चलते हैं दोस्तों फॉर्म फिलअप प्रोसेस पर। चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपकी एक सब्सक्राइब से मुझे काफ़ी खुशी मिलेगी। अब दोस्तों फॉर्म को फिल करने के लिए यहाँ आ जाइएगा ऑफिशियल वेबसाइट पे, click here for new registration के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करेंगे पेज आपका इस प्रकार से खुलेगा रजिस्ट्रेशन का। यहाँ देखेंगे फर्स्ट नेम में अपना आप पहला नाम लिख दीजिएगा। उसके बाद कंफर्म फर्स्ट नेम में दोबारा से यहाँ पे नाम लिख देंगे। कोई मिडिल नेम होगा तो मिडिल नेम लिखिएगा, कंफर्म मिडिल नेम में दोबारा से मिडिल नेम लिख दीजिएगा। लास्ट नेम यहाँ पे दे दीजिएगा। यहाँ देखिए दो दो बार आपको हर चीज़ फिल करना पड़ेगा। उसके बाद कंफर्म लास्ट नेम में दोबारा से अपना लास्ट नेम यहाँ पे लिख दीजिएगा। आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे देखिए मोबाइल नंबर का ऑप्शन है, मोबाइल नंबर एंटर करेंगे यहाँ पे। उसके बाद कंफर्म मोबाइल नंबर में दोबारा से उसी मोबाइल नंबर को एंटर करना पड़ेगा। अल्टरनेटिव कोई मोबाइल नंबर है अन्य नंबर तो दे सकते हैं, अन्यथा इसको आप छोड़ सकते हैं। ईमेल आईडी यहाँ फिल करेंगे, जैसे आपका ईमेल आईडी है ए बी सी एक दो तीन। अब देखिए एट the rate नहीं लिखना है, यहाँ पे पहले से लिखा हुआ है, तो यहाँ से अपना आप जी मेल डॉट कॉम सेलेक्ट कर लीजिएगा। अब कंफर्म ईमेल आईडी में पूरा ईमेल आईडी आपको लिखना पड़ेगा, जैसे ए बी सी एक दो तीन, उसके बाद एट द रेट लिख दीजिएगा जी मेल डॉट कॉम, पूरा ईमेल आईडी इसमें लिखना पड़ेगा। और उसके बाद ये जो कैप्चा शो कर रहा है, इस कैप्चा को यहाँ फिल करेंगे, सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ेंगे, यहाँ देखिए आप आ जाएंगे अपलोडिंग के ऑप्शन पे। इस प्रकार से आपका रजिस्ट्रेशन भी पूरा हो गया है। ऊपर आपको देखिए रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा और बगल में आपको पासवर्ड मिल जाएगा जो कि आपके मोबाइल पे भी गया होगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए जो अपलोड करना है फ़ोटोग्राफ और सिग्नेचर, इसकी गाइडलाइन मैं आपको डाउनलोड करके दिखा देता हूँ, इसके बारे में बता देता हूँ। फ़ोटो आपका recent passport size colour photo रहेगा, पीछे का बैकग्राउंड वाइट होना चाहिए फ़ोटो का, और जो फ़ोटो की साइज़ है दो सौ गुणे दो सौ तीस पिक्सल में होगा, बीस से लेके पचास के बी के बीच का होगा। अब देखिए जो आप लाइव फ़ोटो कैप्चर करेंगे, लाइव फ़ोटो कैप्चर के लिए जो गाइडलाइन है वो इसमें दिया गया है। जैसे कि यहाँ पे देखेंगे आप तो आप जो फ़ोटो खींचेंगे वो भी जो है कि पीछे का बैकग्राउंड वाइट होना चाहिए और सामने आप एकदम देखिएगा फ़ोटो वहाँ फ़ो कैमरे पर। ठीक है, इस प्रकार से फ़ोटो आपको लाइव फ़ोटो वैसे मैं आपको अपलोड करके दिखाऊंगा अभी। अब देखिए जो सिग्नेचर है आपका एक सौ चालीस गुणे साठ पिक्सल में सिग्नेचर होगा, दस से लेके बीस के बी के बीच का सिग्नेचर होगा। लेफ्ट थंब इम्प्रेशन आगे चल के अपलोड करना है, वो भी मैं दिखाऊंगा आपको। बीस से लेके पचास के बी के बीच का आपका ये लेफ्ट थंब इम्प्रेशन भी अपलोड करना होगा। आगे बढ़ेंगे तो यहाँ नीचे बढ़ेंगे, यहाँ देखिए वाइट पेपर पे आप ब्लैक या ब्लू इंक से आपको थंब लगाना है। ठीक है, उसके बाद देखिए hand writing declaration white paper पे ब्लैक इंक से लिखना है, यानी कि वाइट पेपर ले लेंगे उस पर काले पेन से लिखना है। इसकी साइज़ रहेगी आठ सौ गुणे चार सौ पिक्सल में पचास से लेकर सौ के बी के बीच का। अब आपको हैंड राइटिंग डिक्लेरेशन में लिखना क्या है वो मैं दिखा देता हूँ। जैसे कि देखिए यहाँ पे दिया गया है इन्वर्टेड कमा में आई लिखा हुआ है नेम ऑफ द कैंडिडेट, तो नेम ऑफ द कैंडिडेट में आप अपना नाम लिखेंगे यहाँ पे, जैसे I Manish Kumar hereby declare that all the information, तो यहाँ when required तक आपको लिख लेना होगा। जैसे ये लिखा गया है सेम टू सेम कॉपी कर लीजिएगा। ठीक है, आगे कैसे अपलोड करना है वो मैं दिखाऊंगा अपलोड करके। अब यहाँ पे दोस्तों अपना चूज़ फाइल पे क्लिक करके फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड कर दीजिएगा। यहाँ देखिए मैं अपलोड कर चुका हूँ। अब यहाँ पे आपको ये जो लाइव फ़ोटो है यहाँ क्लिक here पे क्लिक करके लाइव फ़ोटो अपलोड करना पड़ेगा। तो मेरे पास वेब कैम नहीं है तो मैं आपको मोबाइल से करके दिखा रहा हूँ मोबाइल से कैसे अपलोड करेंगे। यहाँ दोस्तों लाइव फ़ोटो के लिए देखिए क्लिक here के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए इस प्रकार से बन जाएगा। अब देखिए आप यहाँ पे लाइव आने लगेंगे। तो यहाँ पे ऐसे जो है पीछे का बैकग्राउंड वाइट रखिएगा और कैप्चर के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। इस प्रकार दोस्तों अपना फ़ोटो आप खींच लीजिएगा। यदि कोई और होगा आपके पास साथ में तो उनसे कैप्चर करने के लिए कहिएगा। ठीक है, इससे आसानी से आप जो है कैप्चर कर लेंगे। सेव के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा।
यहाँ दोस्तों मैं अपना अपलोड कर दिया हूँ, देखिए यहाँ पे लाइव फ़ोटो भी मेरा आ गया। उसके बाद यहाँ देखिए चेक बॉक्स मिलेगा फ़ोटो के नीचे और सिग्नेचर के नीचे, चेक बॉक्स पे टिक करिएगा और यहाँ से नेक्स्ट करके आगे बढ़ जाइएगा। नेक्स्ट करेंगे आप यहाँ पे आ जाएंगे बेसिक डिटेल के ऑप्शन पे, तो यहाँ कैटेगरी चूज़ का ऑप्शन मिल जाएगा। General, E W S, O B C, S C, S T जो होंगे अपनी कैटेगरी चूज़ करिएगा। जैसे आप मान लीजिए S C, O B C, S T choose करते हैं तो यहाँ पे दे रहा है कि आपका जो जाति है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के लिस्ट में होना चाहिए, नाम होना चाहिए आपका, ठीक है। तो इस इन बातों का ध्यान दीजिएगा, उसके बाद ही चूज़ करिएगा। यहाँ से ओके कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे दिया गया है पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी, चालीस परसेंट से दिव्यांगता आपके पास है तो यहाँ पे यस करेंगे। यस करेंगे तो यहाँ पे देखिए किस टाइप का आपके पास दिव्यांगता है तो उस टाइप को सिलेक्शन कर लेंगे। अगर नहीं दिव्यांग होंगे तो नो करिएगा। उसके बाद आगे बढ़ेंगे, ये सब ब्लर कर देगा, ये दिव्यांग कैंडिडेट के लिए है। यहाँ पे आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको ऑप्शन मिल जाएगा specify are you a person with specify disability, यानी कि हैंड राइटिंग में आपको कोई समस्या है, लिखने में कोई दिक्कत है तो आप यहाँ पे यस करेंगे, नहीं तो नो करिएगा, अपने अकॉर्डिंग करेंगे, ठीक है। यस नो में जवाब दीजिएगा। आगे बढ़ेंगे। अब आपसे पूछेगा are you a child family member of this who died in the उन्नीस सौ चौरासी में जो दंगे हुए थे आपके रिलेटेड कोई उसमें मृतक हुए हैं, तो यहाँ पे आपको यस नो में जवाब देना होगा। तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे यस नो में जवाब दे दीजिएगा। Are you a ex serviceman, ex serviceman होंगे तो यस नो में जवाब देना पड़ेगा। यदि आपका धर्म कौन सा है, यहाँ से अपने धर्म का सिलेक्शन कर लीजिएगा। उसके बाद आपका धर्म माइनॉरिटी कमेटी में आता है तो यस नो में जवाब देंगे। अब पूछेगा आपसे यहाँ पे वेदर सर्विंग इन गवर्नमेंट, तो यानी कि आप सरकारी या अर्ध सरकारी या पब्लिक सेक्टर सेक्टर में आप नेशनल बैंक में जो है काम कर रहे हैं, एम्प्लॉई हैं या तो फाइनेंशियल जो इंस्टीट्यूशन है उसमें आप जॉब कर रहे हैं, तो यहाँ पर यस नो में आपको जवाब देना पड़ेगा। यदि आपके ऊपर ये लागू नहीं होगा तो आप नो कर दीजिएगा। उसके बाद आगे बढ़िएगा। आगे बढ़ेंगे, यहाँ पूछेगा have you appeared the C W E C R P exam, यानी कि जो इसके पहले पी ओ का भर्ती निकला गया था उसको आप भरे थे, तो यहाँ पे यस करेंगे। कौन सा आपका अटेम्प्ट है, पहला है, तीसरा है, चौथा है, जो होगा उसको यहाँ पे दे दीजिएगा। अगर मान लीजिए आपने कोई भी सा भी इसका पी ओ का फॉर्म नहीं भरा था तो यहाँ पे नो आप कर सकते हैं। तो सबसे अच्छा पड़ेगा आप नो कर दीजिएगा, यस नहीं कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ेंगे, नेशनलिटी आपकी क्या है, तो यहाँ से इंडियन को चूज़ कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे पूछेगा आप सेंटर के लिए, तो अपना सेंटर चूज़ कर लेंगे कि सेंटर आप कहाँ देना चाहते हैं, तो यहाँ से राज्य का सिलेक्शन कर लेंगे, किस राज्य में आप सेंटर देंगे अपना। उसके बाद यहाँ पे जो ज़िला है, ज़िला का सिलेक्शन कर लीजिएगा। अब मेंस एग्ज़ाम कहाँ देंगे, मेंस एग्ज़ाम के लिए सेंटर चूज़ कर लीजिएगा। अब ऊपर देखिए यहाँ दिया गया है आई, यहाँ पे आईडी कार्ड चूज़ करने के लिए चेक बॉक्स पे टिक करेंगे, सेलेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, इनमें से जो भी आईडी कार्ड आपके पास होगा उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ आईडी प्रूफ नंबर यहाँ पे फिल कर दीजिएगा। यहाँ देखिए डेट ऑफ बर्थ का ऑप्शन मिलेगा, डेट ऑफ बर्थ यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे, यहाँ से डे को, यहाँ से मंथ को, यहाँ से ईयर को सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे जेंडर अपना चूज़ कर लीजिएगा अपने अकॉर्डिंग।
यहाँ पे आधार कार्ड नंबर लिखना है, यहाँ पे पैन कार्ड, अगर आप चाहें तो इसको छोड़ भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा। अब यहाँ पूछेगा do you have twin brother, तो यहाँ जुड़वा भाई बहन होंगे तो यस नो में जवाब देंगे। मैरिटल स्टेटस आपका क्या है, मैरिड है अनमैरिड है, अपने अकॉर्डिंग चूज़ करेंगे। फादर्स नेम में यहाँ पिताजी का नाम फिल कर दीजिएगा। मदर्स नेम में यहाँ पे माताजी का नाम फिल करेंगे। ये मैं डेमो तो भर रहा हूँ, जो कि रियल में ये नाम नहीं है। उसके बाद एड्रेस फर्स्ट में यहाँ अपने विलेज का नाम लिख दीजिएगा। यहाँ एड्रेस लाइन टू में अपने पोस्ट का नाम लिख देंगे। उसके बाद एड्रेस लाइन थ्री यहाँ पे है, तो यहाँ पे अपने ज़िले का नाम लिख सकते हैं। तो यहाँ पे अपने ज़िले का नाम लिख दीजिएगा। उसके बाद यहाँ देखेंगे स्टेट, तो अपने राज्य का सिलेक्ट सिलेक्शन कर लेंगे, किस राज्य से बिलोंग करते हैं। डिस्ट्रिक्ट अपना चूज़ कर लीजिएगा, किस ज़िले के आप निवासी हैं। उसके बाद नीचे बढ़ेंगे तो यहाँ पिन कोड का ऑप्शन मिलेगा, पिन कोड एंटर करिएगा। ऊपर का पता आपका परमानेंट होगा तो चेक बॉक्स पे टिक करेंगे तो इसमें ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए जीएसटी के लिए आप कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस या तो परमानेंट, दोनों में से किसी एक को सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ वैलिडेट your detail पे क्लिक करके आगे बढ़ेगा। इसका मतलब ये है कि कहीं कोई कॉलम छूटा होगा तो ये बता देता है कि आपने ये कॉलम छोड़ दिया है। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़िएगा। तो सेव एंड नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ देखिए आप आ जाएंगे बेसिक डिटेल्स के क्वालिफिकेशन डिटेल पे। तो यहाँ पे ग्रेजुएशन आप में आप क्या किए हैं, तो यहाँ से अपना कोर्स जो है सेलेक्ट कर लेंगे, बीए किए हैं, बीएससी किए हैं। उसके बाद स्पेशलाइजेशन सब्जेक्ट आपका कौन सा है, तो यहाँ से अपने सब्जेक्ट को आप चूज़ कर लीजिएगा। डेट ऑफ पासिंग क्या है आपका, तो यहाँ से डेट को, यहाँ से मंथ को और यहाँ से ईयर को सिलेक्ट कर लीजिएगा डेट ऑफ पासिंग का। उसके बाद परसेंटेज कितना पाए हैं आप, परसेंटेज अपना फिल करिएगा। और यहाँ फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड है, जो होंगे अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चूज़ कर लीजिएगा। अब देखिए सेम प्रोसेस से आप चाहें तो पोस्ट ग्रेजुएशन किए हुए हैं तो इसकी जानकारी दे सकते हैं, अन्यथा इसे आप छोड़ सकते हैं। यहाँ प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन कोई है तो इसकी जानकारी दीजिएगा, अदर क्वालिफिकेशन की जानकारी यहाँ पे दे सकते हैं, अन्यथा इसको भी आप छोड़ सकते हैं। उसके बाद देखिए पूछेगा आपसे do you have operating of computer knowledge का नॉलेज है आपको, तो यहाँ पे यस करिएगा, नहीं तो नो करिएगा। यस करेंगे तो इनमें से आपके पास क्या है, सर्टिफिकेट है, डिप्लोमा है, डिग्री है, तो अपने अकॉर्डिंग चूज़ करिएगा। जैसे मेरे पास सर्टिफिकेट है कंप्यूटर का तो मैं सर्टिफिकेट चूज़ किया हूँ, तो यहाँ पे ऑटोमेटिक देखिए नीचे आ जाएगा ये, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़िएगा, यहाँ पे देखिए प्रेजेंटली वर्किंग, वर्तमान में कोई जॉब कर रहे होंगे तो यस करिएगा। यस करेंगे तो आपको इसकी जानकारी देनी पड़ेगी कहाँ जॉब कर रहे हैं, किस पद पे, तो अपने अकॉर्डिंग यस नो में यहाँ पे जवाब दे दीजिएगा। आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे देखिए पूछेगा आपसे कि क्या आप जो S C S T O B C candidate हैं उनको एग्ज़ाम के पहले ट्रेनिंग मिलता है कि एग्ज़ाम कैसे देना है, क्या क्या क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो आपको अगर चाहिए तो यस करिएगा, यहाँ से सेंटर चूज़ कर लीजिएगा, नहीं चाहिए तो नो कर दीजिएगा अगर ट्रेनिंग नहीं चाहिए तो। अब देखिए यहाँ पूछेगा वेदर एनी, यहाँ पे तो आपको कोर्ट के द्वारा कोई जुर्माना लगाया गया है आपके ऊपर, ठीक है, तो यहाँ पे यस नो में आपको जवाब देना होगा, तो यहाँ पे नो ही कर दीजिएगा, यस नहीं करना है।
लैंग्वेज नो में इंग्लिश को सिलेक्ट कर लेंगे, रीड राइट स्पीक पे चेकबॉक्स पे टिक करिएगा। अब दूसरा लैंग्वेज यहाँ पे हिंदी पे क्लिक करके यहाँ पे रीड राइट स्पीक के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ तीसरा लैंग्वेज कोई जानते होंगे तो उसको यहाँ पे चूज़ करके दीजिएगा। उसके बाद वैलिडेट your detail पे क्लिक करके सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़ जाइएगा। सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। अब देखिए आप जाएंगे यहाँ पे प्रेफरेंस के ऑप्शन पे, तो किस बैंक में आप जॉब करना चाहते हैं सबसे पहले ज्वाइनिंग, तो उस बैंक को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। नोटिफिकेशन पढ़ेंगे तो उसमें यहाँ पे देख लीजिएगा किस बैंक में कितना सीट है, किस कैटेगरी का कितना कितना है, तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे प्रेफरेंस चूज़ करिएगा। मैं लगातार चूज़ कर रहा हूँ बस आपको दिखाने के लिए, आप अपने अकॉर्डिंग चूज़ करिएगा प्रेफरेंस यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़िएगा। सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। अब आपका प्रिंट प्रीव्यू दिखाई देगा, जिसको कि ध्यानपूर्वक आप स्क्रॉल करके नीचे बढ़िएगा पढ़ते हुए, एक एक बिंदु को पढ़िएगा, कहीं आप कोई गलती नहीं किए हैं, ध्यानपूर्वक पढ़ते हुए नीचे बढ़ जाइएगा। नीचे बढ़ेंगे, यहाँ देखेंगे I agree check box मिलेगा, चेक बॉक्स पे टिक करेंगे। सेकेंड नंबर वाले I agree check box पे टिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे कंप्लीट रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करेंगे, पॉपअप आएगा, ओके कर दीजिएगा। यहाँ से ओके करेंगे। अब देखिए यहाँ पे पेज आपका लोडिंग लेगा। अब आ जाएंगे आप यहाँ पे थंब और हैंड राइटिंग डिक्लेरेशन के ऑप्शन पे, तो यहाँ पे अपलोड करना होगा आपको थंब और हैंड राइटिंग डिक्लेरेशन। चलिए मैं अपलोड करता हूँ। यहाँ दोस्तों मैं अपना अपलोड कर चुका हूँ, कैप्चा को फिल कर देंगे, सेव एंड नेक्स्ट करके आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ेंगे, पॉपअप आएगा, ओके कर दीजिएगा। अब यहाँ देखिए आप आ जाएंगे पेमेंट के लिए, कैप्चा को फिल करके यहाँ से सबमिट करेंगे तो आप पहुँच जाएंगे पेमेंट के ऑप्शन पे। तो यहाँ credit card, debit card, internet banking, wallet, QR code, UPI, जिससे आसान होगा उससे पेमेंट कर दीजिएगा। जब आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा तो आपको रिडायरेक्ट कर देगा प्रिंट आउट के लिए, आप अपना प्रिंट आउट ले लीजिएगा। इस प्रकार से आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। तो आशा करूंगा दोस्तों वीडियो आपको समझ में आई होगी, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नए होंगे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसे अपने ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर भी कीजिएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और बाय दोस्तों, thank you for watching.